हेलो दोस्तों, तो आज हम नेक्स्ट चैप्टर शुरू करने वाले हैं। नेक्स्ट चैप्टर हमारा है एयर Refrigeration system. अब एयर Refrigeration system बहुत ही आसान है, बहुत ही इजी मेथड है, आपको समझ आ जाएगा। देखो ये पहले आप सुन लो कि ये क्यों, मतलब करना ही क्यों है, वो बात आ जाती है। तो ये तो मैं टैगलाइन बना लूंगा मैं, करना ही क्यों है। अब बात ये आती है कि भाई साहब एयर Refrigeration system ना हमें कहाँ पे चाहिए और कहाँ पे फायदा दे सकता है। तो हम ये देखते हैं, तो यहाँ पे हम एरोप्लेन देखते हैं, तो एरोप्लेन के पास हमें आसपास, इसके आसपास हमें बहुत सारी फ्री एयर दिख रही है जो हाई स्पीड पे इसके और इसकी तरफ आ रही है, इसकी तरफ आ रही है। तो अगर हम इसी एयर का इस्तेमाल कर लें, तो हम इसी एयर का इस्तेमाल इसको ठंडा करने के लिए कर लें। ये तो है नहीं कि हमने यहाँ पे खिड़कियां खोल दी, सीधी अंदर गई हवा, मुंह पे लगी, हाँ मजा आ गया, ऐसा तो कर नहीं सकते। हमें कुछ करना पड़ेगा कि इसके जो एयर है वो अंदर जाए और ठंडी एयर मिले सबको। अब आप कहोगे सर बड़ा इजी है, वेपर कंप्रेशन साइकिल वो हम लगा दें, इजी हो जाएगा। भाई साहब उसमें एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है कि उसमें बहुत ही ज़्यादा बड़ा कंप्रेसर लगाना पड़ता है, क्योंकि जैसे जैसे हमें, आप चाहे ना फ्रिज के पीछे एक बार जरूर देखना भाई, कितना छोटा सा फ्रिज है और कंप्रेसर देखो उसका साइज। अगर यही एक एरोप्लेन में लगाना पड़ गया तो हम क्या करेंगे, तो इतना बड़ा कंप्रेसर हम लगा नहीं सकेंगे। और प्लस उसके अंदर जो रेफ्रिजरेंट होगा, कंडेंसर होगा, भाई कंडेंसर तो पता नहीं कितने बड़े बनेंगे, क्या कुछ करना पड़ेगा, तो ये मुश्किल हो जाती है, ये बड़ी बड़ी मुश्किल हो जाती है। तो इसलिए एयर Refrigeration system बनाया गया इनके लिए। तो ये देखो बात सिंपल सी। तो अब ये बात आती कि एयर से, तो मेरे भाई साहब मैं एक चीज बताऊं कि हमें, आप मान लीजिए आप कभी सफ़र करोगे प्लेन का, तो आप प्लेन का देखोगे तो प्लेन का सफ़र आप देखोगे ना, तो ये कुछ इस तरह का कि भाई साहब आराम से बैठे हैं, ठीक है, इनको कुछ नहीं पता कि कहाँ से हवा आ रही है नहीं आ रही, हमें तो सांस अच्छी चाहिए बस। आप भी सफ़र करोगे, आप क्या चाहिए, आराम से सांस चाहिए हमें अच्छी। अब बात ये आती है कि ठंडी हवा आए कहाँ से, इसलिए हम थोड़ा सा ज्ञान इसमें प्राप्त करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास आता है कि भाई साहब ये तो हाइट पे उड़ रहा है, बहुत ज़्यादा हाइट पे उड़ रहा है, तो इतनी हाइट पे, ये हाइट बहुत ज़्यादा है, इस हाइट पे दो प्रॉब्लम है। पहला पहला ये प्रॉब्लम है कि प्रेशर बहुत ही प्रेशर बहुत ही कम है, ये तो आपको पता है ना कि हाइट से प्रेशर कम होता है ना कि बढ़ता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। ये मैंने फ्लूइड मैकेनिक्स में पूरा आपको समझा रखा है कि जैसे जैसे आप धरती से ऊपर जाते रहते हैं, ये मान लीजिए हमारे पास इस तरह से अर्थ है, तो आप अगर यहाँ खड़े हो तो यहाँ पे आपके ऊपर अर्थ जो एटमॉस्फेरिक एयर है, अगर मैं इस तरह से बना दूं तो एटमॉस्फेरिक एयर हमारे पास है, तो ये एटमॉस्फेरिक एयर जितना आपके ऊपर है उतना आपके ऊपर प्रेशर ज़्यादा डाल रही है। अगर आप इससे ऊपर चले जाओगे, आप किसी पहाड़ पे चढ़ जाओगे, यहाँ खड़े हो जाओगे, तो यहाँ पे आपके ऊपर प्रेशर कम हो जाएगा, क्योंकि आपके सर के ऊपर प्रेशर ऑफ एयर बहुत कम है। तो प्रेशर पहली बात तो बहुत कम है, और दूसरा जब एयर यहाँ पे स्ट्राइक करती है ना, यहाँ पे स्ट्राइक करती है तो ये इसको स्किन के फ्रिक्शन होती है, स्किन फ्रिक्शन होती है कि इसके साथ रगड़ खाएगा और फ्रिक्शन होगी और उसके कारण टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा। हम कहेंगे भाई साहब ये तो गर्म हो रहा है, तो हम क्या करें? ठीक है, बात समझ आई थोड़ी सी मेरी बात क्लियर दे समझना कि मैं समझाना जो चाहता हूं वो आप तक सही मैसेज पहुंचना चाहिए। ठीक है, अब मेरे पास बात ये आ गई कि भाई साहब प्रेशर कम है, अगर हमने कम प्रेशर वाली एयर इंसानों को दी तो वो हम इनहेल नहीं कर पाएंगे। तो पहली बात हमें क्या करना है भाई साहब, हमें करना है कंप्रेस, एयर को कंप्रेस करना है। अगर हम कंप्रेस कर भी दें, कंप्रेस करना है। अब कंप्रेस करने के लिए ये बड़ा बढ़िया है, यहां पे इंजन लगा हुआ है पहले से, ये तो आपको पता है, जेट इंजन के बारे में पता होगा, ठीक है, जेट इंजन हमारे पास है। इसमें जब एयर आएगी, एयर आएगी तो एयर जब इसके अंदर एंटर करेगी तो हम क्या करेंगे, यहीं से इसको कंप्रेस करवा लेंगे। एयर तो कंप्रेस हो ही रही है, ये आपको पता है जेट इंजन के बारे में, यहाँ पे कंप्रेसर होता है, यहाँ पे टरबाइन होती है, तो ये सारा कुछ आपको पता होना चाहिए, कंबस्शन चैम्बर वगैरह सब कुछ होता है, ठीक है। अगर आपको नहीं पता थोड़ा सा सर्च कर लेना यूट्यूब पे, तो आपको पता लग जाएगा कि जेट इंजन किस तरह से काम करते हैं। तो हमारे पास क्या होता है कि हमारे पास कंप्रेसर होता है, यहाँ पे मैं मान लेता हूँ यहाँ पे कंप्रेसर है, इसके बाद टरबाइन होती है, यहाँ पे टरबाइन होती है। हम एंटर कराएंगे जब एयर को, तो ये कंप्रेसर जो है वो कंप्रेस कर देगा एयर को, ये कंप्रेसर एयर को कंप्रेस कर देगा। वो कंप्रेस्ड एयर हम यूज कर सकते हैं, मतलब यहाँ तो यूज होनी होनी है, हमने एयर कंडीशनिंग के लिए भी इसमें से थोड़ी सी चुरा लेनी है। हमने कहना भाई साहब कंप्रेस कर ही रहे हो, मुझे भी दे दो थोड़ी सी, तो यहाँ से पाइप जाएगी और ये, ये इसके अंदर घुस जाएगी, यहाँ पे कंप्रेस्ड एयर घुस जाएगी। अब प्रॉब्लम, अब आप कहो सर कंप्रेस्ड एयर घुस गई और क्या चाहिए, कंप्रेस कर दिया, लेकिन प्रॉब्लम ये आ गई कि इसका टेम्परेचर बढ़ गया, क्योंकि जैसे ही कंप्रेस करते हैं टेम्परेचर राइज हो जाता है।
इस टेम्परेचर जो राइज हुआ है इसको हमने ठंडा करना है। एयर अगर ठंडी कर दी तो वही एयर हमने दे देनी है पैसेंजर को। बात समझ आ गई? सिंपल सी बात कि हमने क्या कर देना है, एयर को ठंडा करके उसको दे देना है। और ठंडा कैसे करें? ठंडा करने का तरीका दो तीन अलग अलग तरीके होते हैं। एक तो होता है expansion. Expansion is a cooling process. हमें पता है ये वर्ड क्या है, एक्सपेंशन। तो मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया था कि एक्सपेंशन जो है वो कूलिंग प्रोसेस है, वो ठंडा करती है। कि हम एक्सपेंशन अगर कर दें तो उसके कारण कूलिंग प्रोड्यूस हो सकती है। तो मेरे भाई कुछ तरीके लगाएंगे जिसके कारण ये जो कंप्रेस्ड एयर अंदर जा रही है बस इसको ठंडा कर ले, और वही एयर, अब देखो हमें तो एयर ही ठंडी करनी होती है, ये हम एसी की बात कर लें, हम फ्रिज की बात, हमारे पास तो अंदर की एयर ही है जो ठंडी हो रही है। हम अगर ठंडा कर लें तो भाई साहब मजा आ गया, और पैसेंजर कहेंगे वाह आराम आ रहा है। और <laughs> एयर इंडिया का आप वीडियो देखो नेट पे, एयर इंडिया का ये हाल है, फ्लाइट उड़ रही है ऊपर पूरा, और वहाँ जाके भाई जो इसका Refrigeration system वो ख़राब हो गया, ठीक है, कूलिंग सिस्टम जो है वो ख़राब हो गया, गर्म हवा, बुरा हाल उनका, सांस नहीं आ रही, बुरा हाल कर देते हैं। मतलब इंजीनियर साहब अगर सही काम ना करें अपना तो ये हाल होता है कि वहाँ पे बुरा हाल लोगों का हो जाता है। जो लोगों को नहीं पता होता ना कि इंजीनियर क्या काम करते हैं, उनको तब पता लगता है कि ये इंजीनियर सही काम नहीं करते हैं, ये इंजीनियर सही काम नहीं करते हैं, तब पता लगता है कि इंजीनियरों ने किया ये काम, है ना। गलत कर दो फिर पता लगेगा लोगों को। अब हमारे पास इसमें आए तो वापस आते हैं। अब पुराने टाइम में जो इन्होंने मेथड अपनाया, वो अपनाया जो वो अपनाया उसका नाम था हमारे पास बेल कॉलेमन साइकिल। उसका नाम था बेल कॉलेमन साइकिल, ये नाम था उसका, ठीक है। अब भाई साहब ने बनाया होगा, ठीक है, बेल कॉलेमन साइकिल इन्होंने करा होगा तो इन्होंने इनका नाम आ गया, ठीक है। इसको रिवर्स जूल साइकिल भी बोलते हैं, रिवर्स जूल साइकिल भी बोलते हैं, ठीक है। तो मतलब अलग अलग नाम है, अलग अलग नाम है, ठीक है। रिवर्स जूल साइकिल भी बोल देते हैं। तो हमारे पास बात क्या आ गई, हमारे पास इस भाई साहब ने एक आइडिया दिया कि इस तरह से करें हम तो हम हवा को ठंडा कर सकते हैं, लेकिन वो वो भी सिस्टम बहुत हैवी था। तो वो सिस्टम हैवी होने के कारण क्या हो गया, ऑब्सोलीट हो गया, मतलब खत्म हो गया, और उसको उन्होंने थोड़े टाइम बाद रिजेक्ट कर दिया। लेकिन उसके बेसिस पे बात ये ना कि उनके बेसिस पे एडवांस टेक्नोलॉजी जब आई, उनमें इंप्रूवमेंट हुई, फिर दोबारा से भाई साहब इन्हीं Refrigeration system का फिर से स्वागत किया गया।
कि अब थोड़ी सी इंप्रूवमेंट करने के बाद अब हम लाए हैं नया एयर Refrigeration system, और इसको आपने बहुत पसंद करना है, लोगों ने तालियां बजनी स्टार्ट होगी, मजा आ गया, वाह, ठीक है। तो इसलिए हमने इसको पढ़ना है। कारण आपको पता चल गया, ये रीजन है, ये बातें जो हैं वो आपके माइंड में बैठनी चाहिए भी करना ही क्यों है, कैसे हमने करना है, चीजों को किस तरह से पढ़ना है। अब स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। तो हमारे पास देखिए, इसको आप अगर इंट्रोडक्शन लिखना चाहते हो तो आप इंट्रोडक्शन लिखो, वो बातें वही हैं जो मैंने बताई हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा साइंटिफिक वेज के हम करेंगे। स्टा-, स्टार्टिंग करते हैं इंट्रोडक्शन। आप प्लीज इसमें से कुछ लाइनें लिखना चाहते हैं तो आप थोड़ा-थोड़ा लिख लेते हैं, ठीक है। जो JE की तैयारी कर रहे, कर रहे हैं उन, उनको तो मेन मेन पॉइंट्स लिखने हैं, उनको ज़्यादा नहीं। अगर आप SSC JE की कर रहे हैं तो आपको लिखना जरूरी है। Okay, air refrigeration system is one of the oldest system of cooling where air is used as working substance. तो वर्किंग सब्सटेंस हमारे पास क्या है? एयर ही है, और ये सबसे ज्यादा पुराना है, ठीक है। In those days, this system was universally employed due to safe properties, cheapness and availability of air as a natural gift. तो कहता है भाई चीप है, सस्ता है, सेफ है, सब कुछ है, अवेलेबिलिटी है, नेचुरल गिफ्ट है, इसलिए सब जगह इसको यूज किया गया। But the problem is it becomes obsolete, ये खत्म होया because of low coefficient of performance, low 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 low, very low COP, very low COP. हमें तो हाई चाहिए होता है, लेकिन यहाँ पे लो है, और plus high operating cost, operating cost भी इसकी हाई है। Low heat carrying capacity, heat उठाने की कैपेसिटी बहुत कम है। Non change of phase throughout the cycle, पूरे साइकिल में एयर का फेज चेंज नहीं होता। फेज चेंज होने का मतलब क्या है, हमारे पास जब हम, अ, वेपर कंप्रेशन साइकिल की बात करते हैं, लिक्विड से वेपर, वेपर से लिक्विड, लिक्विड से वेपर, वेपर से लिक्विड, फेज चेंज होता है, इसमें कोई चेंज नहीं, एयर एयर है। And large volume to handle to produce a given amount of refrigeration effect. बहुत ज्यादा हवा चाहिए, बहुत ज्यादा हवा चाहिए ताकि हम वहां से कूलिंग कर सके, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट बना सके, ठीक है। It has however been applied again, फिर से वापस आया, with advancement of air flights. Advancement हुई, एयर फ्लाइट्स चेंज हुई, ठीक है, where the aircraft need air conditioning and thus air refrigeration system has provide, uh, proved quite effective due to availability of high pressure rammed air with low equipment weight. तो वो क्या कहता है, आने वाले टाइम में जब हमने एडवांसमेंट की तब क्या हुआ कि रैम्ड एयर मिलने लगी। हम रैम्ड एयर का मतलब क्या है कि कंप्रेस्ड एयर हमें मिलने लगी, क्योंकि हमने एडवांसमेंट लाई, इंजन नए नए आने स्टार्ट हुए, नए नए टेक्नोलॉजी आई, तब ये वापस आया। भाई साहब सुपर हीरो बन के वापस आया और पूरा 100% इसको यूज करना स्टार्ट कर दिया।
ठीक है, अब देखिए ये, ये पॉइंट मेन है, तो प्लीज इनको जरूर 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 लिखेंगे आप, ठीक है। इन पॉइंट्स को लिखेंगे एडवांटेजेस, ठीक है। तो सबसे पहले है advantages and disadvantages of air refrigeration system over vapour compression system, कि वेपर कंप्रेशन सिस्टम से हमारे वाला जो सिस्टम है ज्यादा अच्छा क्यों है, ठीक है। तो प्लीज इसको नोट करें। सबसे पहले, सबसे पहला एयर Refrigeration system इस तरह से लिख लें। Refrigeration, the refrigeration air, air is non poisonous, कोई पॉइजन कुछ नहीं, हार्मलेस है। हम सारा दिन तो सूंघते हैं, हमें क्या हार्म हुआ। इजीली एंड अबंडेंटली अवेलेबल, बहुत सारा अवेलेबल है। In the leakage there is no danger of any kind, अगर गलती से लीकेज हो भी गई कोई डर नहीं है, बैठ जाओ आराम से, हवाई है, निकल गई निकल गई, रिपेयर कर लेना, टेंशन मत लो, ठीक है। नेक्स्ट, नो सेपरेट मैकेनिकल और electrical power is required to operate the system. अलग से नहीं सिस्टम चाहिए, अलग से कि हमारा कंप्रेसर अलग से, ये किसका कंप्रेसर पड़ा है, ये सर Refrigeration system का पड़ा है, नहीं जरूरत ही नहीं है। ये बिजली कहाँ जा रही है, ये सर हमारे जो कंप्रेसर उसको चलाने, नहीं जरूरत ही नहीं है। वही वाला जो सिस्टम चल रहा है हमारे एरोप्लेन के अंदर, उसी के सिस्टम की हेल्प से ये चल जाएगा, उसी के हेल्प से चल जाएगा। तो भाई मजेदार चीज है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। Third, the system is highly useful for aircraft refrigeration because of light weight and less space requirement. तो लाइट वेट है, लेस वेट है as compare to, compare to vapour compression. तो वेपर कंप्रेशन में तो बहुत बड़े-बड़े आपको इक्विपमेंट रखने पड़ेंगे, यहाँ टेंशन नहीं। लाइट वेट है, स्पेस कम घेरेगा, हमें फायदा देगा। Okay, air refrigeration system can be used for liquefying the gases. तो हमारे पास जो ये, अ, Refrigeration system है दूसरी गैसेस को लिक्विफाई करने के लिए भी यूज होता है, ठीक है। वो अलग बात है कि हमारे सिलेबस में ये नहीं है। लिक्विफाई करना मतलब गैसेस को अगर आपने लिक्विड बनाना है तो वहां पे भी ये वाला सिस्टम आप यूज कर सकते हैं। वो अलग, ये फिर से कि हमारे सिलेबस में नहीं है, तो सो डोंट वरी, एक पॉइंट इसके बारे में डोंट वरी। नेक्स्ट है हमारे पास वेपर कंप्रेशन साइकिल में क्या खास है, ठीक है। सा-, खास क्या है, system is smaller in size for a given capacity of refrigeration. अगर आपको एक टन का रेफ्रिजरेशन चाहिए, एक टन का चाहिए, वेपर कंप्रेशन साइकिल मान लीजिए इतना है, एयर Refrigeration system इतना बड़ा होगा, मतलब उससे कंपैरिजन जब करेंगे तो वेपर कंप्रेशन साइज में छोटा होगा, क्योंकि सीओपी ज्यादा है भाई, उसकी सीओपी ज्यादा है इसलिए।
It has, it has low operating cost, हाँ ऑपरेटिंग कॉस्ट इसका कम है, ठीक है। The coefficient of performance is quite high in, in comparison to air Refrigeration system. तो एयर Refrigeration system के मुकाबले बहुत अच्छी सीओपी है इसकी, सो डोंट वरी इसके बारे में। The system can be employed over a large range of temperature, large range of temperature आप माइनस तीस, माइनस चालीस और कितना टेम्परेचर नीचे दस डे, दस डिग्री, पचास, ओ सॉरी, दस डिग्री, बीस डिग्री, यहाँ से लेके कहाँ तक जा सकते हो, एक रेंज बहुत ज़्यादा है, ठीक है, इस रेंज में आप कर सकते हो। In vapour compression refrigeration cycle there is change in phase of refrigerant and cooling is produced by taking latent heat of vaporization of liquid which is quite high. तो कहता है कि हमें भी पता है भाई कि लिक्विड से वेपर बनता है, उस टाइम हमारे पास लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन होती है और वो ज़्यादा होती है, और वो ज़्यादा होती है इसलिए हमारे पास इजी हो जाता है ज़्यादा से ज़्यादा हीट उठाने का। हीट उठाना इजी है इसलिए ये कहता है as compare to that this is really good. But हम क्या करें, ये इतने फिर भी, अ, जितना टनेज हमें चाहिए हमारे, अ, ये, अ, क्या कहते होते हैं फ्लाइट में, तो फ्लाइट में हमें अगर चाहिए तो वहाँ बहुत ज़्यादा हैवी हो जाएगा। ओके, डिसएडवांटेजेस की बात करें, डिसएडवांटेज हम जो हमने वहाँ पे, अ, अच्छा अच्छा बोला, उल्टा बोला ना, यहाँ उल्टा थोड़ा सा डिसएडवांटेज बोल देंगे। एयर Refrigeration system की डिसएडवांटेज क्या है, अब उल्टा हो जाएगा, it has very low COP, COP यहाँ उल्टा कर दिया ना बस, it has high operating cost, यहाँ लो था यहाँ हाई दिखा दिया, ठीक है, है बात वही है, बस घुमा के आपको दोबारा बता दिया है। Okay, it requires a large volume of air to be handled for each ton of refrigeration. ये पहले भी पॉइंट आ चुका है। हमारे पास क्या होगा कि हाई हमें टन ऑफ, अ, मतलब एक टन के लिए भी बहुत ज्यादा हाई वॉल्यूम ऑफ एयर चाहिए होगा। Okay, it has low heat carrying capacity, की हीट कैरिंग कैपेसिटी कम है। Since air has poor conductivity during air refrigeration cycle, there is no change of phase. तो अगेन वही पॉइंट आ रहा है, तो मैं इसको ज्यादा समझा नहीं रहा हूँ। ओके, इसमें वेपर कंप्रेशन सिस्टम में हमारे पास गड़बड़ क्या है, initial cost is more. Initial cost भाई एसी खरीदने जाओगे पता लग जाएगा, है ना। सेकंड है हमारे पास the prevention of leakage of refrigerant in is the main problem in vapour compression cycle. तो लीकेज, अगर लीकेज होती है तो लीकेज सबसे मेन प्रॉब्लम हमारी मानी जाती है इस सिस्टम में। Okay, some of the refrigerant used in vapour compression system are poisonous and if inhaled during leakage in large quantity there is danger of life. Uh, कहता है कि अगर लीकेज हुई तो लीकेज होने के कारण क्या होगा, वो लोगों को बहुत ज़्यादा हार्मफुल हो सकता है। जैसे कि हमने अमोनिया के बारे में पढ़ा था, अमोनिया जो है वो खतरनाक हो सकता है अगर आप ज़्यादा इनहेल करेंगे तो। बात समझ आई? तो ये था इंट्रोडक्शन। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे चलेंगे, बेल कोलेमन साइकिल के बारे में स्टार्ट करेंगे। थैंक यू, नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।